Indigenous studies, aggressive belief. Indigenous studies से मुराद यह है कि जो लोकली हुई हुई हैं किसी भी कल्चर के अंदर, उन सब को देख के जब मैंने अपना रिसर्च का लिटरेचर, अपनी पीएचडी की रिसर्च के लिए मुख्तलिफ़ जगहों पे हुई हुई स्टडीज़ को देखा, तो उन सब की समरी करनी पड़ती है जब आप लिटरेचर को समराइज़ या रिव्यू करते हैं, उनकी समरी करनी पड़ती है उस रिव्यू के बाद। तो देखना सबको होता है कि कहाँ कहाँ क्या इस मौजू पे काम हुआ है। अब Aggressive Beliefs क्योंकि मेरी रिसर्च का एक अहम टॉपिक था, तो समझा ये कि जो बिलीफ्स हैं वो असल में बिहेवियर को डिटरमिन करते हैं। अब एग्रेशन जो है ये एक ऐसा बिहेवियर है जो किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए किया जाए, और जिसे नुकसान पहुंचाने के लिए किया जाए वो नहीं चाहता कि उसे नुकसान पहुंचे। ये एक इम्पॉर्टेंट बात है। आपकी नीयत तो नुकसान पहुंचाने की और दूसरे की नीयत तो बचने की, ठीक। अब नीयत के बगैर जो चीज़ होती है वो गलती से होती है और उसको हम हमेशा जारियत नहीं कह सकते। जैसे कोई किसी तरफ चीज़ फेंक रहा था, वो गलती से किसी को लग गई तो उसको नहीं मार रहा था। और ये तो इवन कत्ल के मुकदमों में ये बात होती है कि नीयत थी कि नहीं, इरादा था कि नहीं, प्लानिंग थी कि नहीं। अब दूसरा ले लें चीज़ कि वो चाहता नहीं था कि उसको नुकसान पहुंचाया जाए। मसलन जब सर्जन या डेंटिस्ट सुई लगाता है, दर्द करता है आपको, तो आप उसको अवॉइड नहीं करना चाहते या कर नहीं सकते, तो वो एग्रेशन नहीं है, ठीक है ना। वो तकलीफ दह चीज़ है, हार्म भी वो आपको कर रहा है, लेकिन एक तरीके से कि दर्द पहुंचा रहा है, लेकिन आप उसे मोटिवेटेड नहीं है, आप नहीं चाहते कि आप इसको अवॉइड करें, आप उसे बर्दाश्त करेंगे क्योंकि वो एक ज़रूरी सर्जिकल प्रोसीजर है। इसका मतलब है कि एग्रेशन की डेफिनेशन ये हुई that any behaviour carried out with the intention of harming someone who is motivated to avoid that harm. अब ये जो हार्म है ये फिजिकल भी हो सकता है, थप्पड़ मार दिया, गोली मार दी, गिरा दिया, काट दिया, मार दिया, जो भी है, उसकी धक्का दे दिया। वर्बल भी हो सकता है कि गाली दे दी, शाउट कर दिया, डरा दिया किसी तरीके से। फिर ये जो है वो साइकोलॉजिकल भी हो सकता है, नफ्सियाती तौर पे दबाव डाला। ये रिलेशनल और इमोशनल भी हो सकता है कि बैक बाइटिंग करके, किसी के पीछे बातें फैला के, किसी की फाइल ख़राब करके। तो ये सारी टाइप्स हैं एग्रेशन की, ठीक। एक जो रिसर्च में वाज़े बात थी जब मैं अपनी पीएचडी की रिसर्च शुरू कर रही थी कि जो मॉरल बिलीव्स हैं ना, जो अखलाकी नज़रिया, अखलाकी ख़यालात हैं आपके किसी चीज़ के बारे में, एग्रेशन के बारे में, आप जारियत को, मारपीट को, ज़्यादती करने को, नुकसान पहुंचाने को ठीक समझते हैं।
और ये मॉरल बिलीफ्स हर एक्शन पे होते हैं। रिश्वत लेने को ठीक समझते हैं कि नहीं? ठीक समझते हैं तो करेंगे, गलत समझते हैं तो नहीं करेंगे, और अगर कर लेंगे तो तौबा करेंगे। आप हराम की कमाई को हलाल की कमाई को बराबर समझते हैं, अगर समझते हैं तो करेंगे, नहीं समझते तो नहीं करेंगे। और अगर आपके कभी गलती हो जाए तो आप ये समझेंगे कि मैंने गलत किया है, आप ये नहीं कहेंगे कि मैं तो कौम के भले के लिए कर रहा था, या उससे बिल्कुल ही मुकर जाएंगे या अपने केसेस जो हैं वो क्लियर करा लेंगे। तो रिसर्च ये कहती है कि जो अखलाकी बिलीफ होती हैं एग्रेशन के बारे में, उससे एग्रेशन प्रिडिक्ट होती है, यानी अगर आपका ख्याल है तो आप करेंगे। एक बात और है कि जो बिलीफ्स अबाउट एग्रेशन है उसमें कुछ कल्चरल वेरिएशन, हमने बहुत बड़ी इंटरकल्चरल स्टडी नहीं की, लेकिन जब आप इंग्लैंड में बैठे हो और पाकिस्तान से भी आपका ताल्लुक हो तो आपको ये ख्याल आता है कि आप यहाँ के बच्चे लड़ाइयाँ करते हैं तो पाकिस्तान के स्कूल के बच्चे भी करते हैं, वहाँ भी लड़के बाहर निकल के आ जाओ मैं तुम्हें देखता हूँ। रोज़ ही बच्चों को छुड़ाना पड़ता है घरों में, गली में और स्कूलों में और समटाइम्स वर्क प्लेसेस में। आप गाड़ी रोक लेते हैं, दो बंदों ने गिरेबान पकड़ा हुआ है, आप उनको छुड़ाते हैं। तो ये वेरिएशन जो है क्या है, तो मैंने इनके बिलीफ्स को कंपेयर किया तो बड़ा इंटरेस्टिंग था। जो मर्द और औरत में फ़र्क है वो दोनों कल्चर्स में कि लड़कियां शाउट नहीं करती, लड़कियां गाली नहीं देती, मर्द हाथापाई ज़्यादा करते हैं, तो वो भी कोई हर जगह पैटर्न नज़र नहीं आया। कई जगह लड़कियां भी हाथापाई कर रही थी, कई जगह मर्द जो हैं वो भी शाउट कर रहे थे, बैक बाइटिंग कर रहे थे। फिर बच्चों की जो बिलीफ है, पाकिस्तान में जो यंग लड़के थे वो एग्रेशन को बुरा समझ रहे थे, लेकिन वो बड़े होके एग्रेशन को ठीक समझ रहे थे। मतलब ये है कि जो आठ साल का बच्चा है और जो पंद्रह साल का बच्चा है, जो कहता था मारना पीटना बुरी बात है, वो पंद्रह साल की उम्र में जाके उसको लगता है कि वो कुछ दबाव डालना और रोब डालना अच्छी बात है। ये पाकिस्तान में यूँ जा रहे हैं बिलीफ, जबकि यानी नीचे से ऊपर, जबकि यूके के सैंपल में छोटे बच्चे जो हैं वो फाइट करने में कोई हर्ज नहीं समझते थे कि लगा दो एक और एक दूसरे के साथ थोड़ी हाथापाई हो जाए और उसको बुली कर लो। लेकिन जब वो बड़े हुए तो जो उनके बिलीफ्स यहाँ थे वो कम हो गए। नतीजा क्या निकाला, ये मुझे लगा और हमें इसे मज़ीद स्टडी करना चाहिए कि छोटा बच्चा मासूम होता है और वो लड़ाई से पाकिस्तान में बुरा समझता है, लेकिन जब वो बड़ा होता है तो वो पूरे मुआशरे में या मीडिया में या लोगों को करते देख के ऊंचा बोलना, चीखना, लड़ना, नफरत करना, टीवी शोज़ पे बातें सुनाना, एक दूसरे की बात ना सुनना, वो सीख जाता है। ये पाकिस्तान। यूके में वो जब छोटा है तो वो लड़ाई कर लेता है आ, क्योंकि अभी वो वहाँ पे बच्चे काफ़ी ज़्यादा एक दूसरे के साथ ज़्यादतियाँ करते हैं, लड़ते हैं, बुली करते हैं, नाम लेते हैं, चीज़ें छीनते हैं। लेकिन जब वो बड़े होते हैं तो मुआशरा उन्हें ये कह रहा है टेम्पर को कंट्रोल करो, आ, अच्छे सिटीज़न बनो, गाड़ी लग जाए तो गिरबान ना पकड़ो, दफ्तर में शाउट ना करो, तहम्मुल से बात सुनो। तो हुआ ये कि जो उनकी ऊपर थी लड़ने की आदत वो नीचे आ गई। तो ये मुआशरा कर रहा है, ये पेरेंट्स की ट्रेनिंग, स्कूल टीचर्स की ट्रेनिंग ये है। अब सिचुएशन की वेरिएंस भी थी, मसलन it is okay not okay to hit a female, ठीक है। इसके ऊपर अक्सर यंग बॉयज़ जो है वो एग्री करते थे कि लड़की ने आपको कोई चीज़ भी फेंक दी, आपको कुछ कह भी लिया, तो भाई लड़की को आगे से नहीं करते। ये स्कूल में टीचर्स भी कहते हैं, बहन है वो तो लड़की है, देखो उसको नहीं अच्छा लगता, लड़के ने कुछ कहा उसको आप पकड़ लेते हैं। ये यंग लोगों में नज़र आया, यानी स्कूल चिल्ड्रन में। जब मैंने ये स्टडी एक प्रोफेसर को बताई तो उन्होंने कहा तो व्हाट अबाउट मैरिड मैन, अगर छोटे लड़के ये समझते हैं कि औरत पे हाथ उठाना जायज़ नहीं है तो इनको बड़े होके क्या हो जाता है। इसके अलावा कुछ बिलीफ एक्सट्रीम होते हैं और कुछ मॉडरेट होते हैं। हॉस्टाइल बिलीफ दूसरे दीन के बारे में, दूसरे तबके के लोगों के बारे में, दूसरे फ़िरके के लोगों के बारे में और दूसरी नस्ल के लोगों के बारे में होते हैं। इन्हीं बिलीफ्स की वजह से आपका एक्शन होता है। मसलन क्या ये ठीक है कि किसी ने मुझे एक हेट ईमेल भेजी है और किसी नस्ल, किसी तबके, किसी रिलीजियस ग्रुप या वो जिन्हें मुसलमान ही नहीं कहते इस मुल्क में, किसी के बारे में भी उसमें नफ़रत अंगेज़ मवाद है, मैं उसे फॉरवर्ड कर दूँ। ये बड़ा छोटा दर्जा है, जैसे ईमान का भी छोटा दर्जा होता है ना, ज़बान से बुरा कहना या दिल से बुरा समझना, उसी तरह एग्रेशन का भी एक छोटा दर्जा है कि आपने ईमेल आगे भेज दी, किसी ने पढ़ा, उसको लगा कि हाँ ठीक है, उसने आगे भेज दी। दसवें बंदे ने जब वो पढ़ी तो उसके अंदर एक उबाल आया और उसने कहा ऐसी तैसी इनके बारे में ये फलां जगह मैंने पढ़ा था, जाके ना दो लगा दो, इनकी दुकान जला दो। तो एग्रेशन जब बढ़ती है तो ईमेल फॉरवर्ड करने से, सोशल मीडिया पे नफ़रत की बातें करने से, टीवी पे लड़ाई झगड़े दिखाने से लेके आप लोगों को कहते हैं चलो सारे इकट्ठे चल के उसकी दुकान जला दें, वो तो फलां है, फलां तबके का है, वो फलां फ़िरके का है या वो फलां मज़हब का है। और आप वाक़यात को देखें कि उकसाने से कितनी कितनी बड़ी ट्रेजेडीज़ हुई हुई हैं, यहाँ तक कि किसी को जला दिया, लटका दिया, फांसी दे दी, क्राउड ने उसे मार दिया, महज इस ख्याल से कि जो ये करे उसे मारना जायज़ है। हालांकि ना आपका दीन कहता है और ना ही आपका लॉ इजाज़त देता है। टेररिस्ट अटैक के बाद बिलीफ चेंज हो गए।
यरूशलेम में यानी फ़लस्तीन के एक स्कूल में या इसराइल के एक स्कूल में धमाका हो गया तो उन्होंने कहा कि नहीं अरब बहुत बुरे होते हैं, जब बच्चों से पूछा। तो ये ये होगा जैसे मुसलमानों के साथ नाइन इलेवन में हुआ था। लेकिन बिलीफ काइंडर भी हो जाते हैं, नीचे भी हो जाते हैं, यानी बदल भी जाते हैं। कैसे? जब आपका किसी से इंटरेक्शन होता है, वो यहूदी है, वो ट्रांसजेंडर है, मुसलमान है, जब हम मिलते हैं किसी मुसलमान से तो कहते हैं हाँ मैंने क्या सुना था, मैंने क्या सोचा था, ये तो ऐसे नहीं होते मुसलमान या यहूदी ऐसे नहीं होते। और भी जिन लोगों को हम मार्जिनलाइज ग्रुप कहते हैं, गे हैं या ट्रांसजेंडर है, हम ये कहते हैं कि ऐसे नहीं होते। जब हम उनसे इंटरेक्शन करते हैं, वो आपसे कोई मेहरबानी करते हैं, आपको अच्छे इंसान के तौर पे नज़र आते हैं। एजुकेशनल इंटरवेंशन के बाद भी बदल जाते हैं। तो इसमें मेरी सारी रिसर्च जिसमें कल्चर्स को भी स्टडी किया गया है Aggressive Beliefs के हवाले से, जो अच्छी बात, जो गुड न्यूज़ है, वो ये है कि बिलीफ चेंज किए जा सकते हैं। कैसे कैसे? एजुकेशन दे के, इंटरेक्शन के ज़रिए, इंटरवेंशन ट्रेनिंग डिज़ाइन करके, एम्पथी न्यूरोसाइंस एक पूरी साइंस है कि ब्रेन में क्या हो रहा है। अगर आप किसी का खून बहते देखते हैं, काले का या गोरे का, तो गोरे का देख के गोरे के दिमाग में ज़्यादा होती है, you know empathy जागती है, लेकिन काले का खून देख के गोरे की और गोरे का खून देख के काले के दिमाग में वो लाइट नहीं जागती कि हाय इसको दर्द हो रहा होगा। ये होती है एम्पथी। तो उन्होंने ये न्यूरो साइंस में स्टडी किया है और इसी के ज़रिए वो अमन, मोहब्बत और कंपैशन को बढ़ाना चाह रहे हैं। हमारी साइंस कितनी यूज़फुल है ना साइकोलॉजी की। अब आखिरी बात ये कि स्पिरिचुअल पर्सपेक्टिव से भी आपके अंदर चेंज आ सकती है और आप एग्रेशन के बिलीफ को बदल सकते हैं।